गुड़े एवरिवन मैं हूं इस्पेक्टर नीश यादव डिश्टिक्स साइबर सेल इश डली आज आपको एक ऐसे साइबर फ्रोड के तरीके के बारे में बताना चाहूंगा जिसके बारे में काफी लोग अवेर हो चुके हैं लेकिन काफी ज़्यादा लोगों को अवेर्नेस की आवशकता है आपको किसी अंजान लड़की की फेस्बुक पर फ्रेंट रिक्वेस्ट आती है या वाट्सेप पर डारेक्ट आ सकता है मेंसेज या फ्रेस्बुक मेसेंजर इसके उपर मेंसेज आने शुरू होते हैं धीरे धीरे बात आगे बढ़ती है वो आपमें इंटरेस दिखाती है और आपसे वीडियो कॉल करेगी या करने के लिए कहेगी कई बार मेसेज रिकॉर्डेड होते हैं कई बार लड़कियां उस तरफ लाइव हो सकती है आप उस ट्रेप में आ जाते हैं अगर उस तरफ लड़की है तो कई बार वो कम कपड़ों में होती है या आपसे कपड़े उतारने के लिए खाती है अगर आप आसे खड़ते हैं तो आपकी फून पर ही वीडियो शूट हो जाती है उस वीडियो को दिखा कर भेज कर आपको ये कहा जाता है कि आप इतने पैसे इतना आमाउट दे दीजिए वरना हम इसे फेस्बुक पर आपके दोस्तों को आपके रिश्चेदारों को, फैमिले वालों को भेज देंगे इससे बचने के लिए आपसे पैसे माँगे जाते हैं आपके प्रोफाइल के हिसाब से पांत सो रुपे से लेके एक लाग रुपे तक कुछ भी अमाउट मांगा जा सकता है तो आपसे अनुरोध ये है कि जब भी आपके पास कोई इस तरह की फ्रेंड रिक्वेस्ट या मेसेज आए तो भाग कर शीशे के सामने जाएं और ऐसे ऐसे करके दो-तिन बार अपना चेहरा गूर से देखें और फिर ये सोचें कि आपके इस चेहरे के अंदर ऐसा क्या है कि उस लड़की ने अपने आसपास मौझूद सभी लड़को और फेस्बुक पर मौझूद करोडों लोगों में से किवल आपको चुना अपनी गलत फेमी दूर करें असल जिन्दगी में तो लड़कियों को उनके आसपास मौझूद लड़कों के ओफर्स को ठुकराने से फुर्सत नहीं मिलती तो दूसरी टिप अगर ऐसी वीडियो बन जाएं तो किसी भी वज़े से पैसे ना दें इस crime की reporting अपने local police station में जो भी कोई आसपास मौझूद option है वहाँ पर खरें जितने आप पैसे देते रहेंगे demand बढ़ती रहेगी उम्मीद है आप बात समझ गये होंगे और खुद को improve करेंगे धन्यवाद ये कवेर्नेस वीडियो है अगर आपको लगता है कि आपके किसी जानकार को भी इस बारे में पता होना चाहिए तो आप शेयर कर सकते हैं धन्यवाद